समझ में नहीं आता है तुम लोगों को, गाड़ देंगे तुमको तुम्हारा। समझते क्या हो, क्या समझते हो तुम लोग? उल्टा टांग दूंगा, पता नहीं चलेगा तुम, उल्टा लटका दूंगा तुमको।
सुनकर चौंक गए ना आप? ये है छत्तीसगढ़ के नए सीएम विष्णुदेव साय, जो एक वीडियो में अधिकारी पर इतना गुस्सा हो गए कि उन्हें पहले तो गालियां दी और फिर जमीन में जिंदा गाड़ने की धमकी तक दे डाली. आखिर ये पूरा मामला क्या है और विष्णुदेव साय को इतना गुस्सा क्यों आया, चलिए अब जरा इसे जान लेते हैं.
समझ में नहीं आता है तुम लोगों को, गाड़ देंगे तुमको तुम्हारा। समझते क्या हो, क्या समझते हो तुम लोग? उल्टा टांग दूंगा, पता नहीं चलेगा तुम, उल्टा लटका दूंगा तुमको।
छत्तीसगढ़ के नए नवेले मुख्यमंत्री का वायरल हो रहा ये वीडियो दरअसल एक पुराना वीडियो है जिसे congress प्रवक्ता supriya shrinate ने शेयर किया है. आखिर क्यों और ये पूरा मैटर क्या है, चलिए इसे समझते हैं. दरअसल छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव जीतने के बाद bjp ने सूबे की कमान विष्णुदेव साय को सौंपी. विष्णुदेव साय के नाम का ऐलान होने के साथ ही congress प्रवक्ता supriya shrinate ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री का ये वीडियो शेयर किया और लिखा, सुना छत्तीसगढ़ में भाजपा का नया युग शुरू हुआ है. उस नए युग के ध्वजवाहक बड़े खतरनाक है, उल्टा टांग के सिर काट के गाड़ देते हैं. यहाँ अधिकारी को अलंकारों से सुशोभित कर रहे हैं. वहीं congress नेता श्रीनिवास बीबी ने भी ये वीडियो अपने एक्स हैंडल पर शेयर किया. उन्होंने वीडियो शेयर करते हुए लिखा, मिलिए छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री से. तो इस तरह से विष्णुदेव साय का ये पुराना वीडियो सामने आया. अब ये वीडियो कहाँ का है और आखिर bjp नेता को इसमें इतना गुस्सा क्यों आ रहा है, ये भी जान लेते हैं. जानकारी के मुताबिक ये वीडियो साल 2022 के अगस्त महीने का बताया जा रहा है. दरअसल छत्तीसगढ़ के जशपुर जिले के कुनकुरी विधानसभा के सराईटोला चौक पर वर्षों से स्थापित अटल चौक को सरकारी एजेंसी क्रेडा के द्वारा तोड़ दिया गया था. ये चौक राज्य के पूर्ववर्ती भाजपा सरकार में निर्मित हुआ था. इस घटना की जानकारी मिलने के बाद पूर्व प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदेव साय सहित अन्य भाजपा नेताओं की पूरी फौज सराईटोला चौक पहुंची. इस दौरान विष्णुदेव साय ने अटल चौक को तोड़े जाने को लेकर क्रेडा के अधिकारी को फोन लगाया. फोन पर साय ने अधिकारी से कहा, अटल जी छत्तीसगढ़ राज्य के निर्माता है, पूर्व प्रधानमंत्री और भारत रत्न है. अटल जी हमारे दिलों में बसते हैं.
तत्कालीन भाजपा की सरकार में पूरे प्रदेश में हर गांव में अटल चौक बनवाया गया था। ये एक गांव का विषय नहीं, देश भर के पार्टी कार्यकर्ताओं की आस्था का विषय है। किससे पूछकर आप ये चौक तोड़े? आपको हाई मास्क लाइट लगवाना ही थी तो किसी और जगह लगवा लेते। जिस जगह हमारे अटल जी का चौक था उसी जगह अटल चौक बनना चाहिए और पूरे छत्तीसगढ़ में सबसे अच्छा और सुंदर चौक बनना चाहिए, अन्यथा अंजाम भुगतने को तैयार रहें। ये कहते हुए ही विष्णुदेव साय ने अधिकारी को गालियां भी दी और जमीन में गाड़ देने की बात भी कही। उस घटना का वीडियो जमकर वायरल हुआ। मामले को तूल पकड़ता देख पूर्व केंद्रीय मंत्री ने उस समय माफी भी मांगी थी और कहा था कि अटल जी की मूर्ति तोड़े जाने से मैं अपना आपा खो बैठा था और मेरे मुंह से अपशब्द निकल गए थे। अगर किसी को इससे दुख पहुंचा हो तो मैं उसके लिए क्षमा मांगता हूं। तो ये थी इस viral video की पूरी कहानी। इस खबर में फिलहाल इतना ही। ताज़ा अपडेट के लिए बने रहें वनइंडिया हिंदी के साथ।